Hello बच्चों, TWS परिवार में आप सभी का स्वागत है बच्चों। तो इस क्लास में हम लोग कर रहे हैं class10 का मैथमेटिक्स। ये class basically doctor Manohare book पर आधारित है जो NCERT based है, ठीक है। तो जिसमें हम लोग कर रहे थे प्रश्नावली 3G, जिसमें हम लोग पिछले क्लास में क्वेश्चन नंबर 8 तक कर चुके थे, तो आज हम लोग उसके आगे करने वाले बच्चों, ठीक है, क्वेश्चन नंबर 9, ठीक है। तो चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 9 क्या है कि 30 किमी चलने में अजीत को अमित से 2 घंटे समय अधिक लगता है। यदि अजीत अपनी चाल दोगुनी कर दे तो उसे अमित से 1 घंटा समय कम लगेगा, तो उनकी चाल ज्ञात कीजिए। मतलब दोनों की हमें चाल निकालनी है, अजीत और अमित की, ठीक है। तो बीजगणितीय विधि से हम लोग हल करने वाले हैं इसको, ठीक है। चलिए हल, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले हम लोग क्या करने वाले हैं कि अजीत की, ठीक है, अजीत की चाल मान लेते हैं x किमी प्रति घंटा। तो माना अजीत की चाल, अजीत ऐसे ही जैसे मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ बिल्कुल ऐसे ही आपको एग्जाम में लिखना है, ठीक है। अजीत की चाल बराबर क्या है, x किमी प्रति घंटा, ठीक है। और अमित से 2 घंटे अधिक समय लगता है, तो अमित को लगा समय मान लेते हैं, अमित को लगा समय, ठीक है, अमित को लगा समय बराबर t घंटे, ठीक है, t घंटा मान लेते हैं, ठीक है। अब देखिए क्या है कि दूरी इसमें दिया हुआ है, कितना दिया है दूरी, 30 किमी, ठीक है। अब क्या है कि अजीत, देखिए अजीत को अमित से 2 घंटे अधिक समय लगता है, ठीक है। तो अजीत द्वारा लगा समय क्या हो जाएगा, अजीत द्वारा लगा समय क्या हो जाएगा बच्चों, देखिए अजीत द्वारा लगा समय, ये अमित से 2 घंटे अधिक समय लेता है 30 किमी चलने में, तो t plus 2 घंटा, ठीक है। ये 30 किमी चलने की बात है, ठीक है। 30 किमी चलने में अमित को लगा समय और 30 किमी चलने में अजीत द्वारा लगा समय माना, यहाँ पे या फिर ये ऐड कर सकते हैं 30 किमी चलने में, ठीक है, 30 किमी चलने में, यहाँ पे भी ऐड कर सकते हैं 30 किमी चलने में, ठीक है। तो t plus 2 हो गया। यदि अजीत अपनी चाल दोगुनी कर दे तो उसे अमित से 1 घंटा कम समय लगेगा, ठीक है। ये दिया हुआ कंडीशन। चलिए अब आइए इसको हल करते हैं, ठीक है।
तो देखिए दूरी हमारी 30 किमी पहले से ही दी हुई है, हमें अजीत की चाल हमने मान रखी है यक्स किमी प्रति घंटा, ठीक है। तो अभी अजीत की जो है ये दूरी हमें 30 किमी दिया हुआ है, अमित द्वारा लगा समय t घंटा है, और 30 किमी चलने में अगर ये t plus 2 घंटे लेता है समय। तो देखिए दोनों की कंडीशन में हम दूरी को देखते हैं, देखिए दूरी दोनों में 30 है, ठीक है। तो हम क्या निकाल लेंगे बच्चों, देखिए अब चाल बराबर क्या होता है हमारा फॉर्मूला, चाल बराबर दूरी बटे समय, ये होता है, ठीक है। तो देखिए अब अगर हम अजीत की चाल निकालते हैं, अजीत की चाल अगर निकालते हैं, अजीत की चाल कितनी हो जाएगी, देखिए अजीत की चाल दूरी क्या है 30 किमी है ही, ठीक है। समय कितना लग रहा है अजीत को, t plus 2 घंटे, ठीक है। और हमने अजीत की चाल क्या मानी है यक्स, तो 30 बटे t plus 2 ये आ जाएगी अजीत की चाल। इसको हम लोग कोई समीकरण मान लेते हैं, समीकरण 1, ठीक है। अब अजीत अपनी चाल दोगुनी कर रहा है, ठीक है, तो उसे अमित से 1 घंटा कम लगेगा। अब अगर अपनी चाल वो दोगुनी कर दे, चाल का मतलब दोगुनी का मतलब यक्स से 2x कर दिया, तो अमित से 1 घंटा कम, अमित को t घंटा लग रहा है तो इसको t minus 1 घंटा लगेगा, ठीक है। तो फिर से देखिए दूरी बराबर क्या हो जाएगा, चाल गुणे समय होता है, ठीक है, यही तो होता है। अब इसमें दूरी तो हमें पता ही है 30। अब देखिए चाल क्या हो जाएगी, जब बढ़ाने के बाद, जब इसने दोगुना किया था तो 2x हो जाएगी गुणे समय t minus 1, ठीक है, ये हो जाएगा कि नहीं, ठीक है। तो अब देखिए क्या हो जाएगा, अभी इसको देखिए ऐसे लिखेंगे कैसे, वैसे लिख कर भी देख लेते हैं, ठीक है। तो अजीत की ऐसे लिखेंगे कि चाल दोगुनी करने पर, चाल दोगुनी करने पर अजीत को लगा समय, 30 किमी चलने में अजीत को लगा समय, ठीक है, कितना समय लग जाएगा, देखिए t minus 1 घंटा, इतना ही तो लगेगा। तो ठीक है, अब वही फॉर्मूले पे दूरी बराबर चाल गुणे समय करते हैं, चाल गुणे समय, ठीक है। तो दूरी कितनी है हमारी, दूरी हमारी है 30, चाल कितनी है, चाल हमारी हो जाएगी दोगुना कर रहा है चाल ना, चाल दोगुना कर रहा है तो 2x हो जाएगी, पहले थी हमारी x, और समय कितना लग रहा है t minus 1 घंटा, ठीक है।
तो यहाँ पे इसको लिखते हैं, देखिए 30 बराबर 2x गुणे t minus 1, ठीक है, t minus 1। अब यहाँ से हम लोग x का मान निकाल लेते हैं, ठीक है। तो देखिए क्या हो जाएगा, इस 2 को और इसको इधर लेकर आते हैं, ठीक है। तो x बराबर क्या हो जाएगा, 30 बटे 2 गुणे t minus 1, ये हो जाएगा। 2 एकम 2, 15 बार में एक कट जाएगा। देखिए तो x बराबर 15 बटे t minus 1, तो ये हमारा हो जाएगा समीकरण 2। अब समीकरण 1 और 2 से, ठीक है, समीकरण 1 और 2 से इसमें क्या है, देखिए कि इसमें इसका बायां पक्ष दोनों का बराबर ही है, x है और x है, तो इस पक्ष को भी हम तो बराबर लिख सकते हैं, मतलब 30 बटे t plus 2 बराबर 15 बटे t minus 1। ये देखिए 15 कम 15, 15 दूना 30। अब बच्चों 2t minus 1 बराबर t plus 2। अब इसका अंदर गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, 2t minus 2 बराबर t plus 2, ठीक है। तो अभी ये t इधर आएगा और ये 2 इधर जाएगा, तो देखिए 2t minus t बराबर 2 प्लस 2 बराबर 4। इसका मतलब क्या हो गया कि t बराबर 4 घंटे आ गए, ठीक है। तो हमें क्या निकालना है, ठीक है, यहीं पे निकाल लेते हैं कि देखिए अजीत की चाल निकालनी है। अजीत की चाल हमने यक्स मान रखी है, यानी कि 30 बटे t plus 2 में t का मान रख देंगे तो अजीत की चाल आ जाएगी। तो अजीत की चाल कितनी है, अजीत की चाल यक्स बराबर आपका 30 बटे t plus 2 है, ठीक है। तो 30 बटे 4 प्लस 2 यानी कि 30 बटे 6 यानी कि 5 किमी प्रति घंटा। ये आ गई हमारी अजीत की चाल, ठीक है। अब हमें निकालनी है अमित की चाल। तो अमित की चाल निकालने के लिए हम क्या कर देंगे कि t का मान तो हमें पता ही है और दूरी हमें पता ही है, तो यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है। तो अमित की चाल बराबर दूरी कितनी है, देखिए 30 दी हुई है और समय कितना है t, t का मान कितना है आपका, हमने अभी निकाला यहाँ पे 4, इसको भाग दे देंगे तो 7.5 किमी प्रति घंटा। एक आपका अजीत की चाल आ गई 5 किमी प्रति घंटा और अमित की चाल आ गई 7.5 किमी प्रति घंटा। चलिए अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं, ठीक है।
देखिए क्वेश्चन नंबर 10, अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 10। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर 10 क्या है, क्वेश्चन लिख लेते हैं बच्चों। ठीक है, ऋतु धारा के अनुकूल 2 घंटे में 20 किमी तैर सकती है। ऋतु जो है, ऋतु धारा के अनुकूल 2 घंटे में 20 किमी तैर सकती है और धारा के प्रतिकूल 2 घंटे में 4 किमी तैर सकती है। उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल तथा धारा की चाल ज्ञात कीजिए। उसकी स्थिर जल में तैरने की चाल तथा धारा की चाल ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो ये हमारा क्वेश्चन है। देखिए कि ऋतु धारा के अनुकूल दिया हुआ है कि 2 घंटे में 20 किमी तैर सकती है और धारा के प्रतिकूल जो है 2 घंटे में 4 किमी तैर सकती है। अनुकूल या प्रतिकूल का क्या मतलब हुआ कि जिस दिशा में धारा बह रही है उस दिशा में अगर तैरती है तो 2 घंटे में 20 किमी चली जाती है, लेकिन जिस दिशा में धारा बह रही है उसको उल्टे साइड में तैर कराती है, उसके विपरीत दिशा में तैर कराती है, तो वो 2 घंटे में केवल 4 किमी ही जा सकती है। तो हमें स्थिर जल में उसके तैरने की चाल और धारा की चाल निकालनी है। देखिए अब सबसे पहले क्या करते हैं कि ऋतु अनुकूल जा रही है, मतलब मान लेते हैं कि माना धारा की चाल जो है यक्स किमी प्रति घंटा, ठीक है, और माना शांत जल या स्थिर जल में ऋतु की चाल, ऋतु की चाल स्थिर जल में कितनी मान लेते हैं, y किमी प्रति घंटा। ठीक है, अब क्या करने वाले हैं हम लोग कि देखिए धारा के अनुकूल ऋतु की चाल हम निकाल सकते हैं क्योंकि समय और दूरी दिया हुआ है। धारा के प्रतिकूल ऋतु की चाल निकाल सकते हैं क्योंकि समय और दूरी दिया हुआ है। तो निकाल लेते हैं कि धारा के अनुकूल ऋतु की चाल, धारा के अनुकूल ऋतु की चाल, चाल बराबर क्या होता है, दूरी बटे समय। तो दूरी कितनी दी हुई है, 20 किमी और समय 2 घंटे, यानी 10 किमी प्रति घंटा। ये दिया हुआ है हमारा ऋतु की धारा के अनुकूल चाल। और धारा के प्रतिकूल ऋतु की चाल, ठीक है, तो धारा के प्रतिकूल ऋतु की चाल कितनी हो जाएगी, देखिए प्रतिकूल चल रहा है तो इसमें भी चाल बराबर दूरी बटे समय, समय दिखता ना दिया हुआ है 2 घंटे, यानी कि 2 किमी प्रति आर, 2 किमी प्रति आर. ठीक है, ये देखिए धारा के अनुकूल तो वो 10 किमी प्रति घंटे से आ रही है और प्रतिकूल 4 किमी प्रति घंटे से चल रही है। तो धारा के अनुकूल चलने का मतलब है कि ऋतु की चाल और धारा की चाल, जैसे धारा की दिशा में आप तैरोगे तो आप तो अपनी चाल से चल ही रहे हो, प्लस धारा जिस चाल से जा रही है वो चाल आप में ऐड हो जाएगी, तो आपकी चाल और बढ़ जाएगी। ठीक है, तो धारा के अनुकूल ऋतु की चाल, देखिए धारा के अनुकूल ऋतु की चाल, देखिए धारा के अनुकूल ऋतु की चाल क्या होनी है कि हमारा ये आया था, अभी हमने निकाला कि 10 किमी प्रति घंटा, ये 10 किमी प्रति घंटा लिखा हुआ है। तो अभी इसमें क्या हो जाएगा कि देखिए धारा जी के अनुकूल जब चलेगी तो धारा की चाल और ऋतु की चाल दोनों ऐड हो जाएगी क्या, तो ये हो जाएगा, इसको हम समीकरण 1 दे देते हैं। अब इसी प्रकार से धारा के प्रतिकूल का लिखते हैं कि धारा के प्रतिकूल ऋतु की चाल, ऋतु की चाल, ठीक है, कितना आया था हमारा 2 किमी प्रति घंटा। ठीक है, अब प्रतिकूल चल रही है, इसका मतलब ऋतु की चाल जिस चाल से आप जा रही है और धारा जो है उसको पीछे की ओर ढकेल रही है, मतलब धारा अपने चाल से ऋतु की चाल को पीछे की साइड ढकेल रही है। तो ऋतु की चाल में से हमें धारा की चाल को घटाना पड़ेगा, तो y minus x बराबर 2 किमी प्रति घंटा, ये हमारा हो गया समीकरण 2। अब समीकरण 1 और 2 से हमें x और y का मान निकालेंगे तो हमारा ऋतु की चाल और धारा की चाल पता चल जाएगी। ठीक है, तो समीकरण 1 और 2 को जोड़ देते हैं। तो समीकरण 1 प्लस समीकरण 2, ठीक है। तो देखिए समीकरण 1 क्या है, x plus y plus y minus x बराबर 10 प्लस 2, ये x x से देखिए कट जाएगा, ठीक है। तो हमारा क्या आ जाएगा 2y बराबर 12 10 2 12 या y बराबर 12/2। तो क्या आ जाएगा हमारा y का मान, y बराबर 6, 2 1 कम 2, 2 6 का 12। अभी क्या करेंगे, y का मान समीकरण 1 या 2 किसी में भी रख देते हैं। तो y का मान समीकरण 1 से चलिए चल लेते हैं, समीकरण 1 से। समीकरण 1 क्या है हमारा, x plus y बराबर 10 है, y का मान इसमें रखते हैं तो x plus 6 बराबर 10 या x बराबर 10 माइनस 6 या x बराबर 4। तो हमारा जो है क्या आ गया, धारा की चाल क्या आ गई, देखिए धारा की चाल बराबर 4 किमी प्रति घंटा और ऋतु की चाल शांत जल में ये चाल है उसकी, ठीक है, शांत जल में, ठीक है, कितना आ गया 6 किमी प्रति घंटा, 6 किमी प्रति घंटा। तो ये हमारा हो जाएगा आंसर, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखिए क्वेश्चन नंबर 11 जो है कि किसी भिन्न 1/3 हो जाती है अगर उसके अंश से 1 घटाया जाता है और वह 1/4 हो जाती है जब हर में 8 जोड़ दिया जाता है। तो इस प्रकार का क्वेश्चन पिछले क्लास में आपको करवाया गया है, तो आप लोग इसे कर लीजिएगा, ठीक है। और अगर दिक्कत होगी तो कमेंट में हमें बताइए, तो फिर हम लोग करवा देंगे उसको। अब क्वेश्चन नंबर 12 करते हैं, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 12 क्या है कि पिता और पुत्र की वर्तमान आयु का अनुपात 5:2 है, ठीक है, 5:2 है। 10 वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात 2:1 हो जाएगा। दोनों की वर्तमान आयु ज्ञात कीजिए। ये आपका है क्वेश्चन, ठीक है। तो देखिए इसको हल करते हैं हम लोग, फिर से वही करेंगे कि पिता और पुत्र की आयु को हम लोग मान लेते हैं। माना पिता की आयु, माना पिता की आयु बराबर यक्स वर्ष, माना पुत्र की आयु, पुत्र की आयु बराबर वाई वर्ष, ठीक है। अभी इनका अनुपात क्या दिया हुआ है, देखिए पिता और पुत्र की आयु का अनुपात 5:2 है, ये चीज़ हमारा दिया है, ठीक है, ये हमारा दिया हुआ है, ये हो जाएगा समीकरण 1। और देखिए दूसरे क्या दिया हुआ है, इसको हम लोग और तिर्यक गुणा करके लिख लेते हैं, ठीक है। तो तिर्यक गुणा करेंगे, देखिए इसका इसमें हो जाएगा, तो 2x बराबर 5y या 2x minus 5y बराबर 0, इसको देते हैं समीकरण। अब दूसरा क्या दिया है, 10 वर्ष बाद उनकी आयु का अनुपात 2:1 हो जाएगा। तो 10 वर्ष बाद पिता की आयु कितनी हो जाएगी, 10 जुड़ जाएगा, और पुत्र की आयु कितनी हो जाएगी, पुत्र की आयु में भी 10 जुड़ जाएगा, ठीक है। 10 वर्ष बाद न कहा है तो इसलिए देखिए वर्तमान में तो ये है, 10 वर्ष बाद x plus 10 हो जाएगा। जैसे अभी किसी की आयु 10 साल है तो 10 वर्ष बाद कितना हो जाएगा, 10 उसमें जुड़ के 20 साल हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार से इसमें भी दोनों में तो जुड़ जाएगा, और इसका अनुपात कितना दिया है, 2:1। तिर्यक गुणा कर लेते हैं हम लोग, तो x plus 10 बराबर 2y plus 20, देखिए इसका इसमें गुणा हो जाएगा, इसका इसमें, तो ये 2y plus 10 दूना का 20। अब इसको इधर की साइड ले आते हैं, तो x minus 2y plus 10 minus 20 बराबर 0, या x minus 2y minus 10 बराबर 0। अभी देखिए इसको समीकरण 1 और 2 को हल करना है, तो या इसका अगर गुणांक हम 2 कर देते हैं तो ये कट जाएगा क्या, हल करने में आसानी होगी, तो हम 2 का गुणा कर देते हैं इस समीकरण में। तो 2 का गुणा करते हैं, 2 का गुणा करने पर, ठीक है। तो देखिए 2x minus 4y minus 20 बराबर 0, ये समीकरण 2 हो गया। अब समीकरण 1 माइनस समीकरण 2 करने पर, ठीक है, समीकरण 1 माइनस समीकरण 2 करने पर, ठीक है। तो देखिए समीकरण 1 क्या है हमारा, 2x minus 5y और माइनस 2x plus 4y plus 20 बराबर 0। अब ये देखिए ये 2x 2x से कट जाएगा, ठीक है। तो माइनस 5y plus 4y, तो माइनस y plus 20 बराबर 0 या y बराबर 20। Y का मान यानी पुत्र की आयु आ गया। अब y का मान समीकरण 1 में रखिए या समीकरण 2 में रखिए, चलिए 1 में रख लेते हैं। तो समीकरण 1 से, ठीक है, y का मान इसमें रखेंगे तो 2x minus 5 गुणे 20 बराबर 0 या 2x बराबर 20 पंजे 100, और इस साइड आएगा तो ये क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, या x बराबर 50, 100 बटे 2 बराबर 50। तो ये आपकी देखिए पिता की आयु x वर्ष है तो पिता की आयु हमारी आ गई 50 और पुत्र की आयु कितनी आ गई 20, ठीक है। ये आंसर हो जाएगा हमारा। तो पिता की आयु बराबर कितना आ जाएगा, 50 वर्ष, पुत्र की आयु बराबर 20 वर्ष। ये वर्तमान आयु है, ठीक है। पिता की वर्तमान आयु 50 वर्ष, पुत्र की वर्तमान आयु 20 वर्ष, ठीक है। चलिए आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 13 फिर से वही आयु वाला ही प्रश्न है, ठीक है। तो आपको आयु वाले प्रश्न जो पिछले क्लास में भी मैंने 2-3 प्रश्न करवाए थे और अभी अभी एक करवाया, तो उस प्रकार से आप लोग इसको करने की कोशिश कीजिएगा, नहीं होगा तो कमेंट में बताइए, करवा दिया जाएगा। अब हम लोग चलते हैं विस्तृत उत्तरी प्रश्न जो है आप में दिया हुआ है, इसमें क्वेश्चन नंबर 15 की ओर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 15 करने वाले हैं हम लोग। क्या है क्वेश्चन नंबर 15 कि 5 वर्ष पूर्व नूरी की आयु सोनू की आयु की 3 गुनी थी।
10 वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दोगुनी हो जाएगी। नूरी तथा सोनू की आयु कितनी है? ठीक है, चलिए आइए इसको हल करते हैं। देखिए नूरी और सोनू की वर्तमान आयु हम मान लेते हैं, ठीक है, हम हमेशा वर्तमान आयु माना करेंगे इस टाइप के क्वेश्चन में। तो माना नूरी की वर्तमान आयु, नूरी की वर्तमान आयु कितनी हम मान लेते हैं, x वर्ष मान लेते हैं, ठीक है। और सोनू की वर्तमान आयु, ठीक है, अब दिया है 5 वर्ष पूर्व जो है, 5 वर्ष पूर्व ये वर्तमान हमने माना है, तो सोनू की आयु की 3 गुनी थी, मतलब 5 वर्ष पहले अगर सोनू की आयु 3 गुना कर दिया जाता तो वो नूरी की आयु के बराबर हो जाती, ठीक है। तो यक्स माइनस 5 5 वर्ष पहले y minus 5 गुणे 3, ठीक है। सोनू की आयु की 3 गुनी थी 5 वर्ष पूर्व नूरी की आयु। इसको हल कर लेते हैं, यक्स माइनस 5 बराबर 3y minus 15 या x minus 3y minus 5 plus 15 बराबर 0 या x minus 3y plus 10 बराबर 0। ये हो गया एक समीकरण, ठीक है। अब 10 वर्ष पश्चात नूरी की आयु सोनू की आयु की दोगुनी हो जाएगी। तो 10 वर्ष पश्चात ये सब जो है दिया है हमें है, ठीक है। तो देखिए 10 वर्ष पश्चात x plus 10 y plus 10 दोगुनी हो रही है तो 2 से गुणा कर देंगे, ठीक है। तो इसको भी हल करते हैं, x plus 10 बराबर 2y plus 10, इसको इस साइड लेकर आएंगे, ये तो 10 10 से कट ही गया, तो x बराबर 2y हमारा बच गया। सॉरी देखिए यहाँ पे गड़बड़ होने वाला था, ये 20 हो जाएगा ना, ये 20 हो जाएगा, तो इसको इस साइड लाएंगे तो x minus 2y plus 10 minus 20 बराबर 0, ठीक है। तो x minus 2y minus 10 बराबर 0, ये समीकरण 2 हो गया। अब समीकरण 1 माइनस समीकरण 2 करने पर, ठीक है, तो समीकरण 1 माइनस समीकरण 2, ठीक है। समीकरण 1 क्या है देखिए, x minus 3y plus 10 minus x plus 2y plus 10 बराबर 0। ये देखिए अब x x से कट जाएगा, क्या कट गया, और minus 3y plus 2y minus y हो जाएगा, और 10 प्लस 10 20 हो जाएगा बराबर 0, या y बराबर 20, ठीक है, y बराबर 20। अब y का मान या तो समीकरण 1 में रखिए या समीकरण 2 में रखिए, तो समीकरण 1 में रख देते हैं, समीकरण 1 से, ठीक है। देखिए समीकरण 1 क्या है आपका, x minus 3y plus 10 बराबर 0। अब इसमें हम y का मान रखेंगे, तो x minus 3 गुणे 20 प्लस 10 बराबर 0, या x minus 20 तिया का 60 होता है प्लस 10 बराबर 0, या x minus 50 बराबर 0, या x बराबर 50। तो आपका नूरी की आयु कितनी आ गई बच्चों हमारी 50 वर्ष, और सोनू की आयु कितनी आ गई 20 वर्ष, ठीक है। तो यहाँ हम आंसर में लिख देंगे कि नूरी की आयु बराबर 50 वर्ष और सोनू की आयु बराबर 20 वर्ष, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन करते हैं। क्वेश्चन नंबर देखिए, क्वेश्चन नंबर 15 भी आयु से रिलेटेड है, ट्राई कीजिएगा आप लोग, हो जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 17 क्या है आपका, दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटे कोण से, दो संपूरक कोणों में बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है, 18 डिग्री अधिक है, ठीक है। उन्हें ज्ञात कीजिए, उन कोणों को ज्ञात करना है, उन्हें ज्ञात कीजिए, ठीक है। इसको हल कर लेते हैं, ठीक है। तो देखिए इसमें हमें सबसे पहले जानना होगा कि संपूरक कोण क्या होते हैं, ठीक है। संपूरक कोण होते क्या हैं तभी तो हम लोग जान पाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले देखिए दो संपूरक कोणों का योग कितना होता है, 180 अंश। अगर दो कोण होंगे, अगर वो दोनों संपूरक हैं तो उनका योग जो है 180 अंश होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मान लीजिए कि माना पहला कोण कितना हो जाएगा x degree, दूसरा कोण उसको मानते हैं हम लोग y degree. अभी क्या दिया हुआ है कि छोटा कोण जो बड़े कोण से 18, बड़ा कोण छोटे कोण से 18 डिग्री अधिक है। इसका मतलब अगर x बड़ा कोण है और y छोटा है तो इनके बीच का डिफरेंस जो है वो 18 डिग्री का होने वाला है। ये समीकरण एक हो गया। और एक चीज़ हम जानते हैं, दो संपूरक कोणों का योग कितना होता है, अगर ये दोनों संपूरक हैं तो इनका योग हो जाएगा 180 डिग्री। ये समीकरण 2 हो जाएगा। तो समीकरण 1 प्लस समीकरण 2 करने पर, समीकरण 1 प्लस समीकरण 2, ठीक है, समीकरण 1 प्लस समीकरण 2 करेंगे तो देखिए ये y वाला पार्ट जो है कैंसिल हो जाएगा, क्या y degree plus x degree plus y degree बराबर 180 प्लस 18। ये देखिए ये कैंसिल हो गया, तो ये 2x degree बराबर इसको जोड़ेंगे तो 8 1 9 8 ये आ जाएगा, ठीक है। या x degree बराबर 198/2 या x degree बराबर 99 डिग्री। अभी हमें दूसरा कोण निकालना पड़ेगा, समीकरण 2 या 1 से किसी से भी निकाल लेते हैं, तो समीकरण 2 से चलते हैं, समीकरण 2 से, ठीक है। क्या है समीकरण 2, x plus Y बराबर 180 डिग्री। अभी हमने x का मान 99 डिग्री निकाला है, ठीक है। तो यहाँ पे रख देंगे 99 डिग्री प्लस y बराबर 180 या y बराबर 180 माइनस 99।
डिग्री, ठीक है। इसको जब घटाएंगे तो आएगा 81 डिग्री। तो हमारा एक कोण क्या आ गया 99 डिग्री और दूसरा कोण आ गया 81 डिग्री, ठीक है। एक तो आ गया हमारा कितना बड़ा वाला आ गया 99 और छोटा वाला 81 डिग्री, ये हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है बच्चों। चलिए इस क्लास को यहीं तक रखते हैं, इसके आगे अगली क्लास में करेंगे हम लोग। आप लोग ट्राई कीजिएगा इस क्लास के मतलब क्वेश्चन आसानी से इस चैप्टर के आप लोग हल कर पाएंगे, ठीक है। कोई दिक्कत नहीं होने वाली है आप लोगों को करने में। और अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए हमारे चैनल को, और जो प्रॉब्लम हो रही है हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए, ठीक है बच्चों। धन्यवाद।